बुद्ध कहते हैं, भिक्षुओं, जैसे पर्वत के ऊपर भारी वर्षा होने से वह जल ढलान की ओर बहता हुआ गुफा दरारों को भर देता है और गुफा दरारों को भरता हुआ छोटे तालाबों को भरता है और फिर छोटे तालाबों को भरता हुआ बड़े तालाबों को भरता है और बड़े तालाबों को भरता हुआ छोटी नदियों को भरता है, छोटी नदियों को भरता हुआ बड़ी नदियों को भरता है और फिर बड़ी नदियों को भरता हुआ महासमुद्र सागर को भरता है। इस प्रकार इस महासमुद्र सागर का आहार होता है और उसकी पूर्ति होती है। इसी प्रकार भिक्षुओं, सत्पुरुष की संगति की पूर्ति सद्धर्म श्रवण की पूर्ति करती है और सद्धर्म श्रवण की पूर्ति श्रद्धा की पूर्ति करती है और श्रद्धा की पूर्ति योनिसो मनसिकार की पूर्ति करती है। योनिसो मनसिकार की पूर्ति स्मृति संप्र-, संप्रजन्य की पूर्ति करती है और स्मृति संप्रजन्य की पूर्ति इंद्रिय संयम की पूर्ति करती है और इंद्रिय संयम की पूर्ति तीनों शुभ कर्मों की पूर्ति करती है और तीनों शुभ कर्मों की पूर्ति चारों स्मृति उपस्थानों की पूर्ति करती है और चारों स्मृति उपस्थानों की पूर्ति सातों बोधि अंगों की पूर्ति करती है। सातों बोधि अंगों की पूर्ति विद्या विमुक्ति की पूर्ति करती है। इस प्रकार इस विद्या विमुक्ति का आहार होता है और इसकी पूर्ति होती है। बुद्ध हमें प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत में किस तरह से एक मनुष्य की, एक प्राणी की इस भवलोक में गति होती है, किस तरह से वह यहाँ फंसता है और किस तरह से यहाँ से निकलता है, इस बारे में बता रहे हैं। प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत पर हमने पहले ही पांच या छह वीडियोज में बात कर ली है और आज हम प्रतीत्य समुत्पाद के सिद्धांत में किस तरह से यह भव तृष्णा पैदा होती है और भव तृष्णा पैदा होकर किस तरह से जीव यहाँ फंसता है, उसके क्या कारण होते हैं, इस पर बात कर रहे हैं तण्हा सुत्त में।
भगवान बुद्ध ने हमें तन्हा सुत्त में इस बात को बताया कि किस तरह से भव, भव तृष्णा पैदा हुई और किस तरह से एक प्राणी, एक मनुष्य यहाँ फंसता है। तो बुद्ध कहते हैं कि भिक्षुओं, इससे पहले भव तृष्णा न थी, इसके बाद भव तृष्णा हुई। इस प्रकार भव तृष्णा की पूर्व कोटि यानी आरंभ के सिरे का पता ही नहीं चलता, वह आरंभ का सिरा दिखाई ही नहीं देता। भिक्षुओं, यह कहा जाता है, लेकिन यह दिखाई देता है कि ऐसा होने से भव तृष्णा की उत्पत्ति होती है। बुद्ध हमें बता रहे हैं कि ऐसा कहा जाता है कि भव तृष्णा की पूर्व कोटि यानी आरंभ का सिरा दिखाई नहीं देता, लेकिन बुद्ध कहते हैं कि यह दिखाई देता है। इससे पता चलता है कि भव तृष्णा की उत्पत्ति कैसे होती है, यह तो पता चलता है। फिर बुद्ध कहते हैं कि भव तृष्णा भी मैं आहार आश्रित कहता हूँ। बुद्ध कहते हैं कि भव तृष्णा को मैं आहार आश्रित करता कहता हूँ, यानी आहार आश्रित का अर्थ होता है कि भव तृष्णा का भोजन क्या है, भव तृष्णा कैसे पैदा होती है। बिना आहार के भव तृष्णा पैदा नहीं होती, यानी बिना किसी, किसी आलंबन के, बिना किसी फंसाव के, बिना किसी भोजन के भव तृष्णा भी पैदा नहीं हो सकती। भव तृष्णा को भी भोजन चाहिए। भव तृष्णा का भोजन क्या है? इसके उत्तर में बुद्ध कहते हैं कि अविद्या। इसको हमने प्रतीति समुत्पाद के सिद्धांत में बात की थी कि अविद्या से यह प्राणी इस भवलोक में फंसता है। तो बुद्ध कहते हैं कि भव तृष्णा का प्रत्यय क्या है, भव तृष्णा का आहार क्या है, कैसे भव तृष्णा पैदा होती है। तो बुद्ध कहते हैं कि अविद्या से भव तृष्णा पैदा होती है, यानी अविद्या भोजन है भव तृष्णा का। और अविद्या, अविद्या किस पर आश्रित होती है? तो बुद्ध कहते हैं कि बिना आहार के, बिना भोजन के अविद्या भी आश्रित नहीं रह सकती, अविद्या भी पैदा नहीं हो सकती। तो अविद्या का भोजन क्या है, अविद्या का आहार क्या है? फिर बुद्ध हमें उत्तर देते हैं कि पांच इंद्रियां, इन पांच इंद्रियों से आहार आश्रित होती है अविद्या। यह पांच इंद्रियां कारण बनती हैं अविद्या का। बिना इन पांच इंद्रियों के अविद्या पैदा नहीं हो सकती। और इन इंद्रियों का आहार क्या है? इन इंद्रियों, इन इंद्रि-, इंद्रियों का भोजन क्या है? इंद्रियों को क्या भोजन चाहिए? तो बुद्ध उत्तर देते हैं तीन प्रकार के दुष्कर्म, शरीर, मन और वाणी से किए गए दुष्कर्म।
जब यह तीन प्रकार के दुष्कर्म होते हैं तो फिर क्या होता है? यह पांच इंद्रियों के द्वारा किए जाते हैं। और यह तीन प्रकार के दुष्कर्म किस पर आश्रित होते हैं? यह भी किसी पर आश्रित है, इनका भी कोई भोजन है। बुद्ध कहते हैं कि तीन प्रकार के दुष्कर्मों का आहार है इंद्रियों का असंयम होना, इंद्रियों का असंयित, असंयित होना। और इंद्रियां असंयम कैसे होती हैं, उनका आहार क्या है? तो बुद्ध कहते हैं कि इंद्रियों के असंयम का भी आहार है क्या? स्मृति संप्रजन्य से हीन हो जाना। यानी स्मृति संप्रजन्य यानी होश ही नहीं, स्मृति ही नहीं, यादाश्त ही नहीं, क्या करना है क्या नहीं करना इस बात की कोई खबर नहीं, क्या अच्छा है क्या बुरा है, किससे क्या होगा किससे क्या नहीं होगा, क्या हमारे फायदे के लिए है क्या हमारे नुकसान के लिए है, इस किससे हमारी अधोगति होगी और किससे हमारी अधोगति नहीं होगी, इस बात का कोई भान ही नहीं, कोई आभास ही नहीं, स्मृति ही नहीं जगी, होश ही नहीं जगा, बेहोशी है। इसको बुद्ध कहते हैं कि स्मृति संप्रजन्य का नहीं होना, हीन हो जाना ही इंद्रियों का असंयम है। यह इंद्रियों के असंयमित होने का भोजन है। अगर बेहोशी होगी तुरंत इंद्रियां असंयमित हो जाएंगी। आपने देखा ना, एक व्यक्ति आपके पास आता है, वो कहता है कि अरे यार तुमने क्या कर रहे हो, तुम इतने सालों से तुमने क्या कमाया, तुमने अभी तक घर नहीं बनाया, तुमने अभी तक गाड़ी नहीं जोड़ी, तुमने अभी तक तुम्हारी, तुम अपना लिविंग स्टैंडर्ड तो देखो और मुझे देखो, मुझे आए हुए, मुझे अभी नौकरी में लगे हुए इतने ही साल हुए, देखो मैंने कितना कर लिया। और फिर वो अपनी हकीकत बताता है कि मैंने यहाँ से लोन लिया बीस लाख का, वहाँ से लोन लिया दस लाख का, गाड़ी के लिए लोन लिया, अपने घर में सारे मैंने जितने भी सुख सुविधाएं होती हैं सब जोड़ कर रख ली हैं, उस, उन, उनको भी मैंने सब लोन पर लिया था, और मैंने अब गाड़ी भी लोन पर उठाई है, अब मैंने घर भी लोन पर, मैंने घर भी बनाया है। वो लोन पर सारा काम करता है और आपको शिक्षा देता है कि आपने अब तक क्या किया, और आप उसके ट्रैप में फंस जाते हो, आप अपने, अपने अंदर हीन भावना में भर जाते हो कि देखो यार मेरे, मैंने जीवन कैसे जिया है और ये आदमी को देखो। लेकिन हम, हमारी बुद्धि यह काम नहीं करती, हमारे अंदर स्मृति संप्रजन्य नहीं है। हम बेहोश हैं अगर, तो हम उसके कहे हुए अनुसार चल पड़ेंगे कि यार मेरे को भी लोन दिला दे, फिर मैं भी ये कर लूँगा, मैं भी वो कर लूँगा, और फिर इस व्यक्ति की नींद उड़ जाती है।
यह व्यक्ति स्मृति संप्रजन्य नहीं है और यह जब तुमसे बात करता है तो तुम्हारी भी स्मृति संप्रजन्य को हर लेता है और फिर यह व्यक्ति भी लोन के चंगुल में फंसेगा, फिर इसको रात में नींद नहीं आएगी, फिर यह हर महीने की इंस्टॉलमेंट के बारे में सोचेगा कि अभी कार की इंस्टॉलमेंट आनी है, अभी घर की इंस्टॉलमेंट आनी है, अभी फ्रिज की इंस्टॉलमेंट आनी है, अभी लैपटॉप की इंस्टॉलमेंट आनी है। और यह इन इंस्टॉलमेंट में ही इसकी रात दिन की नींद उड़ जाएगी। कुछ दिनों में ही इसकी आंखों के नीचे काली काली आ जाएगी, कुछ दिनों में इसका पेट का डाइजेशन सिस्टम खराब हो जाएगा, कुछ दिनों में इसकी हार्ट बीट बढ़ने लगेगी, इसको ब्लड प्रेशर की शिकायत हो जाएगी। अब यह बुद्धि, इसके अंदर बुद्धि नहीं, स्मृति संप्रजन्य नहीं, बुद्धि लगता तो है इसको कि इसके अंदर बहुत बुद्धि है, यह बड़ी जोड़ तोड़ करेगा। अब ये कहेगा कहीं से भी पैसे आ जाएं, कभी किसी से मांगेगा, कभी किसी से मांगेगा, कभी किसी को अपनी फ्रेंड को बोलेगा, कभी किसी रिश्तेदार को बोलेगा, और फिर अगर उन्होंने मना कर दिया तो फिर उन पे उनको भला बुरा कहेगा, फिर उनके बारे में अपने अंदर अपने मन में कुछ बुरी भावनाएं बैठाएगा कि कोई मेरी मदद नहीं करता, मैंने सबकी मदद की। इस तरह से यह व्यक्ति बेहोशी का जीवन जीता है। और कैसे बेहोशी पैदा हुई इसकी? इसकी बेहोशी पैदा हुई क्योंकि इसकी संगति इस तरह से थी। और संगति कहाँ से बनती है? संगति बनती है कि यह व्यक्ति यह विचार ही नहीं कर पाता कि इसने किस व्यक्ति की सुननी है और किस व्यक्ति की नहीं सुननी। क्यों? इतना होश ही नहीं है। इसको बुद्ध कहते हैं कि स्मृति संप्रजन्य से अगर कोई व्यक्ति हीन है तो वह इंद्रियों से असंयमित हो जाएगा, फिर वो कुछ भी कर जाएगा। और बुद्ध यही नहीं रुकते, बुद्ध कहते हैं कि भिक्षुओं, स्मृति संप्रजन्य से हीन होने को भी मैं आहार आश्रित ही कहता हूँ। मैं यही कहता हूँ कि यह भी किसी भोजन पर टिका है, यह भी किसी आहार पर टिका है, यानी यह बेहोशी का भी कोई भोजन है, यह बेहोशी भी कहीं से जुड़ी हुई है। कैसे जुड़ी हुई है यह बेहोशी? तो बुद्ध आगे कहते हैं अयोनिसो मनसिकार, ठीक ढंग से विचार न करने पर यह बेहोशी जुड़ी है। जैसे अभी हमने कहा कि ठीक ढंग से विचार न करना क्या है, यह व्यक्ति यह सोच ही नहीं पा रहा है कि भाई तुम गाड़ी तो कल को लोन पर ले लोगे, घर के लिए लोन तो ले लोगे, लेकिन तुम यह नहीं देख रहे हो कि तुम्हारा बजट कितना है। यह ऐसी मन में ख्याल बना लेता है कि बीबी के भाई से इतना मांग लूँगा तो इतना मेरी इंस्टॉलमेंट में चला जाएगा, इतना इधर चले जाएगा। इसने एक बजट बना लिया है और वो बजट ऐसी धोखे का बजट बनाया है इसने, इसको पूरी होश नहीं अभी कि खर्चे कैसे अचानक भी आ सकते हैं, कहीं बीमारी आ जाए, कहीं कुछ हो जाए, कुछ खर्चे अचानक निकल के आ जाएं, तो फिर यह कैसे इस, इस इतने टाइट बजट से यह कैसे काम चलाएगा। ये भूल जाता है सब। यह सोचता है कि कोई बीमारी नहीं आएगी, जैसे चल रहा है वैसे ही चलेगा। यह सोचता है कि सब इसकी मदद कर लेंगे। यह सोचता है कि कभी इंस्टॉलमेंट में कोई एक दो दिन का इधर उधर हो जाएगा तो किसी से मांग लूँगा, वो मेरी हेल्प कर देगा, वो मेरी हेल्प कर देगा। ये इस तरह से जोड़ तोड़ लगाकर इसको बुद्ध कहते हैं अयोनिसो मनसिकार, ठीक ढंग से विचार न करना। बुद्धि और विचार कहाँ से पैदा होगा? दूसरे से जहाँ व्यक्ति अपेक्षा रखने लगता है, ठीक ढंग से विचार नहीं कर पाता, अपनी बुद्धि विवेक का इस्तेमाल न करके दूसरे पर आश्रित हो जाना, दूसरे की बातों में, दूसरे के बहकावे में आ जाना, अपने अंदर इतनी प्रज्ञा ही नहीं पैदा हो पाई है कि किस तरह से विचार करना है, किस तरह से अपने अब तक के जीवन से सीख लेनी है, क्या अनुभव है जीवन का, इससे कोई मतलब नहीं। देखा देखी में, इसको बुद्ध कहते हैं अयोनिसो मनसिकार, कि स्मृति संप्रजन्य नहीं होने का यानी होश नहीं जगने का कारण है ठीक ढंग से विचार न करना। और ठीक ढंग से विचार न करना, ठीक ढंग से विचार क्यों नहीं हो पाता? बुद्ध कहते हैं कि इसके पीछे भी कारण है, इसका भी कोई भोजन होगा, इसके पीछे भी कोई कारण होगा, इसका भी कोई आहार होगा। यह अयोनिसो मनसिकार क्यों पैदा होता है? बुद्ध इसका उत्तर देते हैं अश्रद्धा से। भिक्षुओं, अश्रद्धा से अयोनिसो मनसिकार पैदा होता है। और अश्रद्धा क्या होती है? बुद्ध कहते हैं कि अश्रद्धा को भी मैं आहार आश्रित कहता हूँ। क्यों? क्योंकि अश्रद्धा भी अपने आप ही नहीं होती, अश्रद्धा का भी कारण होता है। और अश्रद्धा का क्या कारण है? बुद्ध कहते हैं असद्धर्म का सुनना। असद्धर्म का सुनना क्या है? यही कि कोई व्यक्ति ने कुछ भी कह दिया, उसकी बातों को कानों में ले ली, सुन लिया और कानों से उसको, उसको अपने मन में सोच लिया और मन में सोच के फिर उस पर विचार करते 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 कर्म कर बैठे। इसको बुद्ध कहते हैं असद्धर्म। इसलिए बुद्ध ने असद सद्धर्म और असद्धर्म को बहुत ही गहरे में विचार करने को कहा। और बुद्ध यही नहीं रुकते, बुद्ध आगे कहते हैं कि भिक्षुओं, असद्धर्म भी मैं एक आहार आश्रित कहता हूँ, यानी असद्धर्म भी किसी कारण से ही पैदा होता है। फिर हमें बुद्ध बताते हैं कि असद्धर्म का कारण क्या होता है। असद्धर्म का कारण होता है असत्पुरुष की संगति। सोचो, बिन सत्संग विवेक न होई और राम कृपा बिन सुलभ न सोई। यहाँ पर राम का अर्थ है कि कोई सत्पुरुष चाहिए, उसकी कृपा चाहिए। क्योंकि बुद्ध जब कह रहे हैं कि असत्पुरुष की संगति, यानी ऐसे व्यक्ति की संगति जिस व्यक्ति के अंदर सत्य का अनुभव नहीं, सत्य का आभास नहीं, जो व्यक्ति बेहोश है, जो व्यक्ति झूठा है। जैसे आपने देखा ना, आजकल बहुत प्रचलन है, हर व्यक्ति के अंदर दिमाग में एक, जब भी गुरु की बात होती है वो कहता है अब गुरु कहाँ, सब झूठे गुरु हैं। यह दिमाग में जो बात आई कैसे आई? यह जिस तरीके से प्रचलन समाज में है, जिस तरह से हम देखते हैं, टेलीविज़न में देखते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, इधर सुनते हैं उधर सुनते हैं, धोखाधड़ी, झूठ, यह सब सुनते हैं, तो एक मन में ख्याल बैठता है कि सब असत्पुरुष हैं। लेकिन बुद्ध नहीं मानते। बुद्ध कहते नहीं, असत्पुरुष की संगति से असद्धर्म होता है। यही नहीं रोकते बुद्ध। बुद्ध आगे कहते असत्पुरुष संगति की पूर्ति भी असद्धर्म श्रवण की पूर्ति करती है, और असद्धर्म श्रवण की पूर्ति से अश्रद्धा की पूर्ति होती है, और अश्रद्धा की पूर्ति से अयोनिसो मनसिकार की पूर्ति होती है। यानी हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए सत्पुरुष, सत्पुरुष की संगति। बुद्ध ने सत्पुरुष की संगति और सद्धर्म श्रवण की पूर्ति को बहुत जोर दिया और अपने बुद्ध वचन में शुरू में ही मृगदाव सारनाथ में भगवान बुद्ध ने जब पांच भिक्षुओं को पहला उपदेश दिया, उस समय ही कहा कि सत्पुरुष की संगति चाहिए। सत्पुरुष कौन होता है? सत्पुरुष का अर्थ है एक पूरा गुरु, सम्यक संबुद्ध, उसको सत्पुरुष कहते हैं। और बुद्ध कहते हैं कि सत्पुरुष की संगति के बिना नहीं होगा। यह बात यहाँ अंत में आकर रुकती है, जिस जहाँ हम अभी असत्पुरुष की संगति से असद्धर्म श्रवण की पूर्ति होती है। असत्पुरुष की संगति, क्योंकि जब तक सत्पुरुष नहीं मिलता, जब तक सद्धर्म नहीं मिलता, तब तक भव तृष्णा से मुक्ति नहीं होती। जो हम अब तक यह सुनकर आए हैं कि भव तृष्णा कैसे पैदा होती है, भव तृष्णा के किन कारणों से पैदा होती और होती है और कहाँ जाकर रुकती है, तो लास्ट में हम पहुंचे हैं असत्पुरुष की संगति, यानी झूठे व्यक्ति। और झूठा व्यक्ति और सच्चा व्यक्ति का फर्क सिर्फ क्या है? सत्पुरुष की संगति और सद्धर्म का श्रवण। सत्पुरुष की संगति कहाँ से होगी? सम्यक संबुद्ध चाहिए।
जब तक सम्यक संबुद्ध नहीं मिलेगा, जब तक सत्पुरुष नहीं मिलेगा, तब तक सद्धर्म नहीं मिलेगा। और जब तक सद्धर्म नहीं मिलेगा तब तक भव तृष्णा में फंसना ही फंसना है, तब तक मुक्ति नहीं होगी, तब तक निर्वाण की प्राप्ति नहीं होगी। यह बुद्ध के वचन हैं। तन्हा सुत्त में भगवान बुद्ध हमें यह बता रहे हैं। और सत्पुरुष की संगति कैसे मिलेगी, यह बुद्ध ने हमें शुरू में ही बता दिया कि सत्पुरुष की संगति का अर्थ है कि सद्धर्म की श्रवण की पूर्ति। और सत्पुरुष की पहचान क्या है? सत्पुरुष की पहचान करने के लिए सत्पुरुष को हम तो नहीं खोज पाएंगे, सत्पुरुष हमें खोजता है, लेकिन सत्पुरुष की कुछ पहचान होती है। सत्पुरुष की पहली पहचान है कि सत्पुरुष कहता है कि सारे आडंबर, सारे आवरण, सारा दिखावा, सारा झूठ और सारे बिलीफ सिस्टम को अपने पूरी तरह से गिरा दो। बिलीफ सिस्टम क्या होता है कि हमने मान रखा है कि यह ऐसा है, यह ऐसा है, यह वैसा है, हमने पढ़ रखा है, हमने सुन रखा है कानों से, लेकिन हमारा कोई अनुभव नहीं। लेकिन जो सम्यक संबुद्ध होगा, जो सत्पुरुष होगा, वो सबसे पहली बात कहेगा कि अपने सारे बिलीफ सिस्टम को गिरा दो, सारे आवरण को, सारी कुरीतियों को, सारे रीति रिवाजों को पूरी तरह से गिरा दो। सबसे पहले अपने बिलीफ सिस्टम को गिराना होगा। सत्पुरुष की संगति, सत्पुरुष सबसे पहले यही कहेगा। सत्पुरुष कभी भी यह नहीं कहेगा कि पीपल के पेड़ में पूजा कर लो तो तुम्हारे अंदर प्रेत नहीं आएगा, भूत नहीं आएगा, इतने दिन व्रत कर लो तो यह हो जाएगा, उतने दिन व्रत कर लो तो यह हो जाएगा, तुम्हारे हाथ की रेखाएं बदल जाएंगी, तुम्हारे, तुम्हारे माथे की रेखाएं बदल जाएंगी। सत्पुरुष कभी भी ऐसे बाहरी दिखावे में नहीं उलझाता। सत्पुरुष कभी भी किसी भी प्रकार की कहानी, कथा में नहीं फंसाता। सत्पुरुष किसी भी प्रकार की बाहर के रीति रिवाज, पूजा पाठ, कर्म कांड में नहीं फंसाता। यह सत्पुरुष की संगति, सत्पुरुष को समझने और जानने का सबसे बड़ा एक तरीका है कि सत्पुरुष कभी भी यह नहीं कहेगा कि बाहर जाके कुछ मिलेगा। सत्पुरुष हमेशा ही यह कहेगा कि आपके अंदर सब कुछ है, ध्यान साधना के जरिए ही मिलेगा और ध्यान साधना के जरिए अपने ही अंदर मिलेगा, बाहर नहीं मिलेगा। सत्पुरुष कभी भी बाहरी रीति रिवाज, बाहरी कर्मकांडों में नहीं उलझाता। यह सत्पुरुष की सबसे बड़ी पहचान है। और बुद्ध जब सम्यक संबुद्ध बनकर आए, वक्त के गुरु बनकर आए, तो उन्होंने सबसे पहले सारे कर्मकांडों को, सारे रीति रिवाजों का खंडन कर दिया, विरोध कर दिया, सारा आडंबर, सारा दिखावा, सारी पूरी तरह से उनका खंडन कर दिया।
और सिर्फ बुद्ध ने ही ऐसा किया ऐसा नहीं है, जितने भी सत्पुरुष आए, जितने भी सतगुरु आए, सभी ने बाहरी किसी भी प्रकार के कर्मकांड, किसी भी प्रकार के बाहरी फंसाव, बाहरी लगाव को पूरी तरह से उनका खंडन कर दिया। यह बात हमें समझनी होगी। अगर सत्पुरुष को हमें खोजना है, अगर हमें सत्पुरुष के, सत्पुरुष को जाकर हमें खोजना है उसके सत्संग में जाकर, तो सत्संग में सत्पुरुष सिर्फ ध्यान की बात करेगा। बुद्ध के वचनों को हम सुनते हैं, किसी भी वचन में, पूरे बुद्ध के वचनों में, पूरे नानक की गुरु वाणी में और पूरे कबीर के पदों में और पूरे पलटू के पदों में, पूरे दादू के पदों में, पूरे बुल्ले शाह के पदों में, कहीं भी आप अगर बुद्ध पुरुषों की वाणी पढ़ेंगे और सुनेंगे तो उसमें कहीं भी आपको बाहरी किसी भी प्रकार का कर्मकांड नहीं मिलेगा। सभी ने अपने अंदर ध्यान साधना के जरिए बढ़ने पर जोर दिया और सत्पुरुष जहाँ भी सत्संग सत्पुरुष के होंगे वहाँ सत्पुरुष आपको बाहरी किस तरह से हम भव में फंसे हैं इस बारे में हमें बताएंगे और हमें यही बताएंगे कि निकल कैसे सकते हैं और निकलने का कारण बताएंगे कि निकलने का एक ही जरिया है ध्यान, निकलने का एक ही जरिया है सत्पुरुष से उपदेश दीक्षा, और निकलने का एक ही जरिया है सद्धर्म श्रवण, यानी सत्संग को सुनना है, सद्धर्म को सुनना है। और सत्संग जब कोई बुद्ध पुरुष कहता है तो सत्संग का अर्थ बाहर के वचनों का ही नहीं है, सत्संग का अर्थ है अंदर उस आवाज को सुनना, अंदर उस अनहद नाद को सुनना, यह सत्संग है। क्यों? क्योंकि वो अनहद नाद किसी भी बाहरी शब्दों से नहीं जुड़ा हुआ है। वह अनहद नाद इस सृष्टि का सार है, सृष्टि की ऊर्जा है। वह इस सृष्टि को बांधे हुए है, सृष्टि को चलायमान रखे हुए है। उस अनहद नाद के लिए कोई अमेरिका, अफ्रीका, कोई चाइनीज, कोई पाकिस्तानी, कोई हिंदुस्तानी, कोई प्राणी, कोई जीव, कोई मनुष्य, कोई अलग मजहब, किसी से कोई मतलब ही नहीं है। अनहद नाद सबके अंदर प्रकट होता है, सबके अंदर विराजमान है और उसी अनहद नाद के जरिए हम जिंदा हैं। इस अनहद नाद को सुनने के लिए हमें श्रमण बनना होगा। श्रमण का अर्थ है जिसने सुनना सीख लिया, जिसको अनहद नाद सुनना आ गया। और अनहद नाद सुनना कौन सिखाता है? सद्धर्म कौन बताता है? सद्धर्म और अनहद नाद को, यानी इस सत्संग को सुनना सिखाता है सत्पुरुष।
मैं समझता हूँ कि आज के इस इन बुद्ध के वचनों से हमें पूरी तरह से सत्संग क्या होता है, सत्पुरुष कौन होता है और सद्धर्म श्रवण क्या होता है और श्रमण क्या होता है, इस बारे में पूरी तरह से अच्छी जानकारी मिल गई होगी। हमें विचार करना होगा कि इसके बिना नहीं होगा। बुद्ध ने सबसे पहले ही सत्पुरुषों की संगति और सद्धर्म श्रवण की बात कही है। वहीं से बुद्ध ने मृगदाव सारनाथ में अपने वचनों को, वचनों की शुरुआत की कि बिना सत्पुरुष की संगति के नहीं होगा, बिना सद्धर्म श्रवण के नहीं होगा। नहीं तो जहाँ असद्धर्म की बात आ रही है, जहाँ असत्पुरुष की बात आ रही है, यह कौन है? ये यही झूठे लोक में, झूठे संसार में फंसाने वाले और झूठी बातों में झूठा ही सद्धर्म बताने वाले लोगों के बारे में बुद्ध कह रहे हैं कि यहीं से भव में फंसने का सिलसिला शुरू होता है। कौन झूठा असत्पुरुष है, इसको भी बुद्ध ने बताया। कौन अस, क्या असद्धर्म है, इसको भी बुद्ध ने बताया। सत्पुरुष चाहिए और सत्पुरुष की पहचान क्या है कि सत्पुरुष कभी भी बाहर नहीं फंसाता, किसी भी प्रकार का आडंबर, दिखावा, कर्मकांड, झूठ का प्रचार नहीं करता। यह हमें समझना होगा। अगर हमें सत्पुरुष के बारे में, सत्पुरुष की खोज करनी है, सत्पुरुष को जानना है, समझना है, तो यह पहली कंडीशन है कि सत्पुरुष कभी भी बाहरी दिखावे में नहीं फंसाता। यह उसकी एकमात्र पहचान है। हम उसको तो नहीं प-, समझ पाएंगे, नहीं जान पाएंगे, नहीं देख पाएंगे। क्यों? क्योंकि हम बाहरी आंखों से उसको नहीं समझ पाएंगे अभी। लेकिन जब हम उसकी संगत में जाते हैं, सत्संग में जाते हैं, उसके वचनों को सुनने की कोशिश करते हैं, तो सत सत्पुरुष वही होता है जो बाहरी कर्मकांड की बात नहीं करता, किसी भी प्रकार की। वो सिर्फ ध्यान साधना की बात करता है, कैसे ध्यान साधना होगी उसकी बात करता है, कैसे ध्यान साधना को उपदेश दिया जाता है, दीक्षा चाहिए इसकी बात करता है, और वह सद्धर्म श्रवण की बात करता है, श्रमण की बात करता है। श्रमण, सद्धर्म, सद्धर्म बाहरी मुंह से निकले हुए वचन नहीं है, वह तो है ही, क्योंकि उन्हीं के जरिए हमें समझ आती है। लेकिन असली सद्धर्म है जब हमें वह सुनाई पड़े जो इस सृष्टि को सस्टेन किए हुए है, जो इस कुदरत की ऊर्जा है, जो ब्रह्म की ऊर्जा है, जो उस लोक की ऊर्जा है, जो उस लोक का संगीत है, वह है अनहद नाद।
जो स्वयं अपने आप, अनहद का अर्थ ही यही होता है, जो अपने से हो रहा है। आहत का अर्थ है कि हमने जैसे तबले पर थाप मारी, हाथ मारा तो तब आवाज हुई, लेकिन अनहद का मतलब है कि जो स्वतः अपने आप हो रहा है, वह अस्तित्व की आवाज़ में अपने को पूरी तरह से लीन करने का अर्थ है कि अब हम श्रमण हुए। इसलिए बुद्ध को श्रमण कहते थे, इसलिए सतगुरुओं को श्रमण कहते हैं, सत्पुरुषों को श्रमण कहते हैं। श्रमण और ब्राह्मण वह होता है। मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छी तरीके से आज हम इस बात को समझे हैं कि कैसे हम इस भवलोक से मुक्त होंगे, कैसे हमें सत्पुरुष को पहचानना है और कैसे हमें सद्धर्म को सुनना है। नमो बुद्धाय।